असलाम अलेकुम दोस्तों मैं अहमेद रजा और टेक्टिक अलवाल हिंदी यूटूब चैनल में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है दोस्तों कभी-गभी ऐसा होता है कि हमारे जो वीडियोज होते हैं वो बड़ी साइज के होते हैं या इसके अलवा अलग फॉर्मेटिंग होती है कि जिसकी वजह से अमारे मोबाइल वगरा में नहीं चल पाते हैं तो उसके लिए हम उसको कणवर्ट करते हैं तो उस कणवर्टिंग के लिए अलग-अलग सवफियर यूज करना पड़ता है तो आज हम ऐसे application के बारे में आपको बताएंगे कि आपको किसी converter की जरूत नहीं पड़ेगी किसी ऐसे खास अलग से कोई application डाउनलोड करने की जरूत नहीं पड़ेगी सरफ अगर आप VLC player जो है VLC player हर को यूज़ करता है अपने laptop और अपने PC के अंदर तो VLC player जो है उसको अगर आप यूज़ करते हैं तो उसके जरीये पे आप convert कर सकते हैं वीडियो को वीडियो में भी convert कर सकते हैं और इसके अलब अगर आप MP3 में convert करना चाते हैं तो MP3 में भी convert कर पाएंगे तो simple है आप अपना VLC player खोल लीजिए और इसके अंदर आप यहां कौने में चले जाएए मीडिया के अंदर जैसे ही आप मीडिया के अंदर जाएंगे तो आपके सामने यह menu खुल जाएगा जिसमें आपको यहां convert and save का option मिलेगा आप convert और save के option को दबा कर यहां से भी जा सकते हैं इसके अलावा अगर आप ctrl R पर क्लिक करेंगे तो आप ctrl R क्लिक करने से भी यह option खुल जाएगा तो चलिए हम direct यहां से convert and save को क्लिक कर देते हैं जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का box आ जाएगा जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे option है आप disk भी create कर सकते हैं network का भी option है capture device का भी option है और files का भी है तो आपको करना क्या है कि जिस video को आपको convert करना है उस video को यहां से आप add कर लीजिए जैसे ही आप add पर click करेंगे तो आपके सामने आपका desktop का menu खुल जाएगा आप अपनी file को तलाश कर लीजिए जिस file को आप convert करना चाहते हैं जैसे कि मैं convert करना चाहता हूँ इस file को तो हम यहां से यह file select कर लेते हैं देखे यह file यहां पर show होने लगी है अब आपको करना क्या है कि यहां जो convert and save लिखा है उस पर आपको click करना है आप जैसे इस पर click करेंगे तो आपके सामने यह menu आ जाएगा आप देख सकते हैं कि यहां source दिया हुआ है हमने जो file select किये वो यह रही और इसके अलावा आप जो भी काम जो है वो convert करना चाहते हैं वो convert display हो आपके सामने जो भी random होगा या जो भी converting होगा वीडियो वो display हो तो आप यहां टिक कर दीजिए इसके अलावा आप यहां से formatting chain कर सकते हैं आपको किस तरह की formatting चाहिए जैसे इसमें बहुत सारे option है आप देख लीजिए कि बहुत सारी वीडियो की भी दी गई है और mp3 भी दी गई है बहुत सारी है तो फिलार हम इस वीडियो की clip को mp3 में convert करेंगे अगर आप अपने इसाब से कोई formatting चूज करना चाहते हैं तो आप simple यहां पर जो है इस पर आप जैसे ही click करेंगे तो आप अपने इसाब से formatting select कर पाएंगे उसके बाद आपको करना क्या कि यहां browser में click करके आपको file कहां पर save वो select करने ना है आपका जो भी file convert होकर कहां से हो उसको यहां से आपको select करना है तो हम जैसे ही browser पर click करेंगे और हम उसी folder में चलिए कोई नाम दे देते हैं जैसे के test और save कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि file का यहां पर sources भी आ गया और कहां पर save होगी उसका भी आपको folder का sources आ गया अब आपको करना क्या है जैसे आप यहां पर start करेंगे तो direct आपकी जो यह file है video file वो mp3 में convert होना शुरू हो जाएगी तो चलिए हम इसको start पर click कर देते हैं तो देखिए हमने जैसे start पर click किया तो यहां पर चलना शुरू हो गया अब यहां पर convert होना शुरू हो चुका है और यहां तक आप देख सकते हैं कि यह कितनी fast और जल्दी से convert हो रहा है यानि मैंने कहना का मतलब यह है कि extra कोई भी किसी भी तरह का application डालने की जरूत नहीं है हमको कभी कभी ही किसी वीडियो को convert करना पड़ता है तो किसी converter को download करने की जरूत नहीं है और हमने इसका जो टेस्ट करके नाम रखा था और MP3 में convert किया तो आप देख सकते हैं कि यह convert हो चुका है तो दोस्तों अमीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो जरूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को जरूर शेर कीजिए इसके अलाब अगर किसी भी तरह का कोई सवाल हो तो आप comment box में लिख दीजिए हम पूरी कोशिश करेंगे आपके सवाल के जवाब देनेंगी और हमारे दूसरे नई वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए आप बने रहे हमारे साथ हम फिर लोटेंगे एक नई वीडियो के साथ